Hello everyone, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतनी ही अच्छे तरीक़ों से आप लोग का पढ़ाई भी चल रहा होगा। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आपकी कक्षा दसवीं का सामाजिक विज्ञान की नवंबर महीने के असाइनमेंट को, ठीक है। जैसे कि पहले वीडियोस को हम लोग देखते थे, कुछ असाइनमेंट को देखे हैं, है ना, उसी की तरह इसको भी देखते हैं। क्या करेंगे, पहले क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से समझेंगे, फिर उसके आंसर को। प्रश्न पहला, प्रश्न पहला क्या बोल रहा है कि आयकर और उत्पादक शुल्क में क्या अंतर होता है, उसको हम लोग को बताना है, ठीक है। देखो नंबर चार नंबर के लिए है तो उसके हिसाब से हम लोग को करना पड़ेगा, है ना। तो इसका आंसर आप लोग इस तरीके से लिख सकते हैं पूरी की तरह से, ठीक है, क्लियर है, ठीक। दूसरा प्रश्न दूसरा, उत्खनन से पूरे देशवासियों को लाभ हो, केवल कुछ निजी कंपनियों को नहीं, इसके लिए क्या किया जा सकता है। तो इन सभी के आंसर को और इन सभी क्वेश्चंस को चलो देखते हैं यहाँ से, ठीक है। जैसे कि कि आयकर और उत्पाद शुल्क में क्या अंतर है ना, तो इसको आप लोग इस तरीके से कंप्लीटली लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि पहला आयकर क्या होता है, प्रत्यक्ष होता है, जबकि उत्पाद शुल्क क्या होता है, अप्रत्यक्ष कर होता है। तो इन तीनों पॉइंट्स को आप लोग लिख सकते हैं। उसी तरह प्रश्न दूसरा, प्रश्न दूसरा क्या बोल रहा है कि उत्खनन से पूरे देशवासियों को लाभ हो, केवल कुछ निजी कंपनियों को नहीं, इसके लिए क्या किया जा सकता है। तो इसका आंसर आप लोग इन पॉइंटों में लिखोगे। पहला, उत्खनन से पूरे देशवासियों को लाभ हो, इसके लिए सरकार को उत्खनन कार्य में निजी संपत्तियों के प्रवेश पर बहुत सतर्क रहना चाहिए, ठीक है। इस तरह से कंप्लीट ये सेकंड को भी लिख सकते हैं। सेकंड में क्या लिखा है, यह सरकार को ध्यान रखना चाहिए कि ठेकेदार निर्धारित मात्रा से अधिक खनन ना करे, क्योंकि अधिक खनन करेंगे तो फिर तो दोहन प्रारंभ हो जाएगा, है ना। तो इन सभी पॉइंट्स को आप लोग नोट कर सकते हैं, क्लियर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, प्रश्न नंबर थ्री, ठीक है। ये प्रश्न नंबर थ्री है, इसमें क्या बोल रहा है कि हिटलर की विदेश नीति को समझाना है। तो हिटलर की विदेश नीति को कुछ फोर मार्क्स के अकॉर्डिंग हम लोग को चार पॉइंट में समझाएंगे। जैसे कि पहला इसमें क्या लिखा है कि रोम, बर्लिन, टोक्यो धुरी का निर्माण कैसे हुआ, इसके बारे में कंप्लीटली आप लोग को लिख लेना है, ठीक है। फिर इसमें सेकंड, ठीक है, इसको नोट करना है। फिर ये सेकंड क्या आएगा, म्यूनिक समझौता। इसमें क्या है, होता है कि इंग्लैंड, फ्रांस, इटली तथा जर्मनी के मध्य उनतीस सितंबर 1938 ईस्वी को क्या म्यूनिक में एक समझौता हुआ रहता है। तो उसमें भी क्या रहता है, हिटलर की विदेश नीति ही रहता है, ठीक है। उसी तरह तीसरा और ये चौथा, इन चारों पॉइंट्स को आप लोग को अच्छे से लिख लेना है, बहुत अच्छे राइटिंग में, ठीक है, क्योंकि हम लोग को बीस में बीस नंबर लाना है।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, इसमें क्या है, सरकार के ऐसे कौन-कौन से कार्य हैं जो गरीबों को, गरीबी को कम करने से सीधे जुड़े हुए हैं, है ना। तो इसमें कुछ काम है, चार पॉइंट्स हैं, इन चारों पॉइंट्स को आप हम लोग को लिखना है। जैसे कि पहला राशन दुकानें की बनाया गया है ना। उसी तरह क्या हुआ, रोजगार गारंटी योजना, ठीक है, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों में डेढ़ सौ से दो सौ दिवसों को रोजगार सरकार द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। तीसरा ऋण की सुविधा, मीन्स लोन लेने की सुविधा हुआ, ठीक है, स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए ताकि वो खुद का एक बिजनेस स्टार्टअप कर सके, इसके लिए ऋण की सुविधा दिया गया। फोर्थ नंबर है निःशुल्क शिक्षा एवं छात्रवृत्ति की व्यवस्था। क्या किया गया, गरीबी दूर करने के लिए निःशुल्क शिक्षा जैसी बहुत बड़ी एक कहा जाए तो मिसाल खड़ा किया गया है ना, ताकि शिक्षा से वे खुद अपने पैरों पे खड़ा हो सके, ठीक है। लास्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, औद्योगिक प्रदेश अस्थिर क्यों होते हैं, ठीक है, इसको बताना है। और साथ ही साथ ये बताना है कि एक बार एक जगह में उद्योग विकसित होने के बाद वहाँ से उद्योग क्यों हट जाते हैं। तो इसको कम्प्लीटली लिखना है। प्रारंभ में उद्योगों की स्थापना अक्सर कच्चे माल के आसपास की जाती थी ताकि कच्चे माल के परिवहन में खर्च अधिक ना हो और उत्पादन लागत कम आए, ठीक है। इस तरह से कम्प्लीटली आप लोग को लिखना है, ठीक ठीक। तो इन नंबर के ध्यान में रखते हुए सभी आंसर्स को लिया गया है, तो आप लोग भी कम्प्लीटली आप लोग को नोट करना है इसका आंसर, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको एक यूजफुल कंटेंट का बेनिफिट मिल पाए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, जिससे बाकी लोग को भी इसका बेनिफिट मिलती रहे, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो पे।